आप सभी को नमस्कार। भारत में रोजगार की स्थिति पे एक रिपोर्ट रिलीज हुआ है जिसको ILO यानी International Labour Organisation ने रिलीज किया है। या भारत पे स्पेशली है। इसमें बताया गया है कि भारत में रोजगार की स्थिति में यूथों का क्या पोजीशन है, ह्यूमन का क्या पोजीशन, यानी नौजवान, महिलाएं, इन सारी चीज़ों को क्या क्या कंसर्न है, क्या क्या दिखते हैं, ये सारी चीज़ इस रिपोर्ट में बताया गया है और इस वीडियो के माध्यम से वो सारी चीज़ हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये क्यों चर्चा में है, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए क्यों चर्चा में। India Employment Report यानी भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 रिलीज हुआ है। Institute of Human Development एक एनजीओ है जो इसको असिस्ट किया है, और International Labour Organisation, यह यूएन का सबसे पुराना संस्था है, यूनाइटेड नेशन का। यह उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस से चल रहा, उन्नीस सौ उन्नीस से चल रहा, जब लीग ऑफ नेशन आया था, बाद में 1945 में यूनाइटेड नेशन हो गया है ना। तो ये दोनों ने मिलकर यह रिपोर्ट रिलीज किया है कब? 26 मार्च 2024। इस रिपोर्ट में labour market का यानी श्रम बाजार का जो भी इंडिकेटर है उसको एग्जामिन किया गया है और उसके उस पे आधारित, उस एग्जामिन करने के बाद, जांच करने के बाद उस पे यह रिपोर्ट रिलीज किया गया है। अब जो इंडिकेटर है क्या है? Labour force participation rate, यानी श्रम बल में क्या भागीदारी है। अब L F, L F P R थोड़ा सा समझ लिए क्या होता है। यह होता है, इसमें एक उम्र है 16 से लेके 64 ईयर तक के पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन, या तो काम कर रहे हैं या काम करने की इच्छा है, employment को सीक कर रहे हैं, सीकिंग employment है, काम करने की इच्छा है, इन दोनों को मिला के क्या बोलते हैं? Labour force participation. उसके बाद में workforce participation, इसमें से जो केवल काम कर रहे हैं वही है, बाकी नहीं, इसमें से घटा दिया जाता है। अब इसमें भी L F, L F P R में क्या किया जाता है, जो भी हाउस वाइफ है, जो भी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं या जिसकी उम्र 64 से ज़्यादा है, उनको ऐड नहीं किया जाता है। क्लियर। इसके अलावा unemployment rate यानी बेरोजगारों क्या की क्या दर है भारत में, ये सारी को एग्जामिन करने के बाद में यह रिपोर्ट रिलीज किया जाता है। हालांकि कुछ Covid-19 pandemic के बाद में कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है, क्योंकि उस समय तो पूरा economy distress हो गया था, यहाँ नहीं, भारत नहीं पूरे विश्व में इस तरह की स्थिति हो गई थी। चलिए, या, या न्यूज, या न्यूज है। अब इसके बाद में थोड़ा थोड़ा सब चीज़ हम देखते हैं जो भी इंपॉर्टेंट है। सबसे big picture या इस रिपोर्ट में क्या रिलीज किया गया, इसमें एक इंडेक्स रिलीज किया गया है जिसका नाम है employment condition index, यानी रोजगार का क्या कंडीशन है। या, या ए, ए, इसका, इस ये रिपोर्ट को इस इंडेक्स में बहुत सारे पैमाने अभी बात करेंगे, छः सात पैमाने हैं। उस सातों पैमाने पर इम्प्रूव, India में इम्प्रूव किया है employment condition report, कब? 2004-5 से 2021-20 के बीच में।
हालांकि इम्प्रूव तो किया है, अच्छा तो बात है, लेकिन कुछ स्टेट जो है अभी भी बॉटम में है, जैसे Bihar हो गया, उड़ीसा हो गया, झारखंड हो गया, यूपी हो गया, ये अभी भी एकदम नीचे स्थिति में है। इसके अलावा कुछ स्टेट है जो टॉप में बने हुए हैं, जैसे दिल्ली हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया, उत्तराखंड हो गया, गुजरात हो गया। यह बात है employment condition index, यानी रोजगार का क्या कंडीशन है, इस इंडेक्स के माध्यम से बताया गया है। तो इसमें employment condition index इंप्रूव किया है, यानी अच्छा हुआ है इस रिपोर्ट के माध्यम से। अब यह इंडेक्स कैसे निकाला जाता है, इसमें सात जो है labour market का आउटकम इंडिकेटर होते हैं, सात जो श्रम बाजार का इंडिकेटर होते हैं उसी पे यह निकाला जाता है employment condition index. पहला है कि कितने परसेंट वर्कर जो है एम्प्लॉयड है, यानी रोजगार उनको मिले हुए कब, रेगुलर फॉर्मल वर्क में। फॉर्मल वर्क वर्क होते हैं जिसमें एक फॉर्मली काम किया जाता है, उसमें तनख्वाह मिलते हैं, सारी सुविधाएं मिलते हैं, है ना, तो फॉर्मल वर्क हो। जैसे नॉर्मली कोई अगर किसी कंपनी में काम करता है, है ना, तो उसको फॉर्मल वर्क है। तो कितने परसेंट है जो formal work regular formal work में काम कर रहे हैं। कितने लोग हैं जो कैजुअल लेबर है। कैजुअल लेबर इन हिंदी में बोलते हैं आकस्मिक श्रम, यानी बैठे हुए बैठे हुए कुछ काम मिल गया तो कर लिए, नहीं तो नहीं कर पाए, यह कितने परसेंटेज है। इसके अलावा कुछ लोग हैं सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर होते हैं, खुद काम करते हैं, है ना, और भी बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी अगर अर्बन की बात करें, रूरल की बात करें तो सत्ताईस रुपये से कम कमाने वाले, है ना, रूरल पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी लाइन यानी गरीबी रेखा के नीचे आते हैं। तो कितने सेल्फ एम्प्लॉयड है। work participation rate अभी हम आपको बता दिए हैं, जिसमें से जो काम चाह रहा है उनको हटा, जो केवल काम कर रहे हैं वही होता है। इसके अलावा मंथली अर्निंग क्या है कैजुअल लेबर क्या, जो आकस्मिक कभी कभी काम उनको मिलता है, है ना। इसके अलावा जो बेरोजगार रेट क्या है सेकेंडरी या एबव एजुकेटेड यूथ का, जो भी यूथ है पढ़ लिए, सेकेंडरी एजुकेशन पढ़ लिए, वह कितने लोग बेरोजगार है, है ना। और यूथ की बात किया जा रहा है, यूथ यूथ जो है पंद्रह से लेके ट्वेंटी नाइन तक इंडिया में यूथ माना जाता है। जो यूथ का जो नहीं एम्प्लॉयमेंट है और एजुकेशन और ट्रेनिंग में है, है ना, ये सारी चीज इस इस इंडिकेटर के माध्यम से श्रम employment condition index निकाला जाता है, जो कि इस दो हज़ार चार पाँच से दो हज़ार इक्कीस बीस तक, इक्कीस बाईस तक अच्छा बताया गया। अब थोड़ा सा यह रिपोर्ट में कुछ इन्फोग्राफिक भी दिया था जो मैं आपके लिए लाया हूं। देखिए यह जो एक कलर है सेल्फ एम्प्लॉयड है, रेगुलर है, कैजुअल है। देखिए दो हज़ार में अगर पचास यूथ है जिसमें से तेरह रेगुलर थे, सैंतीस कैजुअल थे। या धीरे धीरे दो हज़ार बाईस में देखिए कैजुअल लेबर कम हो गए हैं, रेगुलर लेबर बढ़ चुके हैं, है ना। तो सैंतालीस है। इसके अलावा एडल्ट यूथ की बात है, एडल्ट, एडल्ट में चौवन में सोलह जो है रेगुलर है, इकतीस जो है कैजुअल है। यहीं आके यहाँ पे कैजुअल थोड़ा सा बढ़ गए हैं, है ना, और रेगुलर कम हो गए हैं, है ना। इसके अलावा अनएम्प्लॉयमेंट एजुकेटेड यूथ जो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी पास किए हैं, दो हज़ार में देखिए इस सभी का है अट्ठासी पॉइंट आठ और सेकेंडरी और हायरी का चौवन पॉइंट दो, और यहाँ बाईस में आ जाते हैं अट्ठासी और सेकेंडरी हायर सेकेंडरी पैंसठ पॉइंट सात परसेंट ही जिनको अनएम्प्लॉयड है। ये थोड़ा सा कंसर्न वाली बात है, यानी जो हमारे पढ़े लिखे यूथ है उनको नौकरी नहीं मिला। अब इसका कारण क्या है, ये भी रिपोर्ट में बताया गया है। इस रिपोर्ट में बताया गया because of the emerging technology, artificial intelligence वगैरह, तो जो भी, जो भी रिपीटेड काम है, जो भी नॉन एनालिटिकल काम है, उनको इससे करवाया जा रहा है। अब इसके अलावा देखते हैं कि जी एम्प्लॉयमेंट क्वालिटी की बात करते हैं, रोजगार क्वालिटी की बात करते हैं। Informal employment जो इनफॉर्मल क्षेत्र है उसका एम्प्लॉयमेंट रोजगार बढ़े हैं। इनफॉर्मल वह होता है जिसमें फॉर्मली कुछ नहीं होता, यानी आप काम कीजिए ना ही आपको कोई लेबर कोड लगेगा, दस घंटा भी काम करने है, कोई छुट्टी भी नहीं मिलेगी। इनफॉर्मल वह बढ़ा है, है? यानी बताया गया है कि formal sector में भी हाफ जो जॉब है, हाफ जो नौकरी है, वह इनफॉर्मल इन नेचर हो गया है। इसके अलावा बताया गया कि Self-employment यानी खुद स्वरोजगार और अनपेड फैमिली वर्क भी इंक्रीज हुआ, इंक्रीज हुआ है। यानी ऐसा अनपेड, ऐसा वर्क जो काम कर रहे हैं लेकिन कुछ पेड नहीं दिया जा रहा, जैसे हाउस वाइफ, वोमेन के, वोमेन दिन भर काम करती है, कुछ उनको नहीं मिलता है, है ना, तो उसको अनपेड फैमिली वर्क भी बोलते हैं। इसके अलावा जो Self-employment है, स्व जो जैसे अपना बिजनेस कर लिया, कुछ कर लिया, वह अभी प्राइमरी सोर्स है रोजगार का, फिफ्टी पचपन पॉइंट आठ परसेंट। लेकिन कैजुअल और रेगुलर एम्प्लॉयमेंट जो है ना, वह बाईस पॉइंट सात और इक्कीस पॉइंट पाँच है, है ना। कैजुअल एम्प्लॉयमेंट डिक्लाइन हुए हैं, ये अच्छी बात है, कुछ कम हुआ है, जैसे बाईस पॉइंट सात दो हज़ार बाईस में है और इससे पहले दो हज़ार में तैंतीस पॉइंट तीन परसेंट था। अब इससे क्या होगा, इससे योगदान आप इस, इस एम्प्लॉयमेंट क्वालिटी से क्या पता चलता है कि Informal sector अभी भी राइज कर रहे हैं, यानी फॉर्मल में भी आधा जॉब इनफॉर्मल का हो रहा है। कैजुअल एम्प्लॉयमेंट कुछ डिक्लाइन हुए हैं, लेकिन अनपेड और सेल्फ एम्प्लॉयड भी, एम्प्लॉयमेंट भी यानी स्वरोजगार भी इंक्रीज हुए हैं। ये अच्छे हैं, जैसे अपना छोटा सा बिजनेस कर लिया है ना, लघु उद्योग कर लिया है ना, मझोले उद्योग कर लिया, तो यह एम्प्लॉयमेंट क्वालिटी की बात है, रोजगार क्वालिटी की बात है। इसमें देखिए जैसे अब अनएम्प्लॉयमेंट एजुकेटेड यूथ जो सेकेंडरी और हायर है, अनएम्प्लॉयमेंट यूपीएसएस देखिए एलिमेंट्री ग्रेजुएट और ग्रेजुएट एंड एबव अट्ठाईस पॉइंट सात परसेंट जो है वह बेरोजगार है। यह दो हज़ार, दो हज़ार का है और ए वाला कलर दो हज़ार बाईस का है।
है ना। यूथ unemployment rate जो है social group and level of education है, देखिए यूथ का ग्रेजुएट एंड एबव, यह है ग्रेजुएट अब एबव, एस टी तैंतीस पॉइंट तीन, ये रही S C, schedule caste, OBC और जनरल, जबकि यह जो है सेकेंडरी और हायर एजुकेशन में ये रहा इनकी परसेंटेज, है ना, यह रिपोर्ट में बताया गया है। अब देखते हैं थोड़ा सा वुमेन का क्या स्थिति है, महिलाओं का क्या स्थिति है। अभी हमको एल एफ पी आर बताएं, एल एफ पी आर जो है फीमेल में India में शुरू से ही कम रहा है। वर्ल्ड में सबसे कम फीमेल labour participation rate जो है, श्रम, श्रम का जो आ, काम करने वाली महिलाएं जो कम है। क्यों? अब एल एफ पी आर का डेफिनेशन क्या है, या तो काम कर रहे हैं महिलाएं या काम करने के इच्छुक है, है ना, तो यह कम है India में, क्लियर। लेकिन जो 2000 से 2019 के बीच में यह कम हुआ है, लेकिन यह ट्रेंड रिवर्स हुआ है, यानी 2019 और 22 के बीच में फीमेल labour participation rate बढ़ा है। ये अच्छी बात है, है ना। यानी एक पॉइंट जो पहले था 8.3% बढ़ा, जबकि इससे पहले क्या था 1.7 पर, यानी महिलाएं भी काम कर रही है और काम करने का इच्छुक है। हालांकि जेंडर गैप से इनकार नहीं किया जा सकता, India में अभी भी है। तो अगर वुमेन का एल एफ पी आर क्या है 32.8 है 2002 में, जबकि 2.3 टाइम लोअर है मेंस का। अभी भी आदमी ज़्यादा काम कर रहे हैं, पुरुष ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो एक अच्छी बात है कि labour force participation राइज किया है, है ना। और उससे भी बड़ी बात है कि एल एफ पी आर का अगर बात करते हैं तो India का एल एफ पी आर पूरे साउथ एशियन नेशन में अभी हाई है, यानी एवरेज की बात करें तो 24.8 है। ऐसा I L O का डाटा किया है जो 26 मार्च को रिलीज हुआ है। तो यहाँ भी कुछ अच्छी बात मिले, है ना, ह्यूमन labour participation. इसके बाद यूथ एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, नौजवान काम करने की बात करते हैं, तो जो यूथ एम्प्लॉयमेंट भी राइज किया है, लोगों को नौकरी मिला है। लेकिन यहाँ पे एक कंसर्न क्या है, क्वालिटी ऑफ वर्क, यानी काम करने के गुणवत्ता जो है अभी भी एक कंसर्न का विषय है, स्पेशली वह जो क्वालिफाइड यंग वर्कर है, अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं, है ना। यानी यूथ एम्प्लॉयमेंट और अंडर एम्प्लॉयमेंट दोनों इंक्रीज के। अंडर एम्प्लॉयमेंट वही होते हैं कि अगर ए, कोई काम है ऐसा जो एक आदमी आराम से कर सकते हैं, उसी में तीन आदमी कर रहे हैं, है ना, या वो अपने डिजर्वेंस से, मान लीजिए कोई पढ़ा लिखा है और वह कोई ऐसा काम कर रहा है जो उसे नहीं करना चाहिए, तो अंडर एम्प्लॉयमेंट ये भी इंक्रीज किया 2000 से 2019 के बीच में, है ना। उसमें pandemic ईयर भी थोड़ा सा इसके आगे आ जाते हैं, है ना, तो और स्थिति खराब हो गया।
क्लियर। लेकिन unemployment rate जो है एडुकेटेड यूथ में ये बढ़ा है, 30.8% 2019 में था है, जबकि 23.9 2000 में था, लेकिन 2022 में ही कम हुआ है, ज़्यादा कम नहीं हुआ, 18.4, लेकिन कम हुआ है। क्लियर। तो यह यूथ एम्प्लॉयमेंट की बात हो गई। अब यह रिपोर्ट कुछ सजेशन भी दिया है कि आपको क्या करना चाहिए। उन्होंने पांच जो है की पॉलिसी एरिया को आइडेंटिफाई किया है कि जिसपे बताया गया है कि इस पे आपको एक्शन लेना जरूरी है। जैसे जॉब क्रिएशन, या आप नौकरी बनाओ, नौकरी को क्रिएट करो कि लोगों को नौकरी मिले। इसके अलावा जो भी क्वालिटी को इम्प्रूव करो, एम्प्लॉयमेंट क्वालिटी को इम्प्रूव करो, है ना। इसके अलावा labour market इनइक्वलिटी है उसको एड्रेस करो, उसको जो इनइक्वलिटी है पुरुष महिलाओं में और भी बहुत सारे है ना। इसके अलावा स्किल और एक्टिव स्किल को स्ट्रेंथन करो, क्योंकि यह नहीं करने पर क्या होगा, स्किल नहीं होगा तो अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, इंटरनेट ऑफ थिंग हो गया, ये सारी चीज़ें ना जॉब को खा रहे हैं, है ना। इसके अलावा जो भी जो नॉलेज डिफिसिट है labour market पैटर्न में, उसको भी ब्रीच करना यूथ एम्प्लॉयमेंट में। और यही रिपोर्ट ने यह भी थोड़ा सा बोला है कि जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इमर्जिंग राइज होने के बाद में इसका भी इम्पैक्ट पड़ा है एम्प्लॉयमेंट पे। क्लियर। जो कि आउटसोर्सिंग जो इंडस्ट्री है इंडिया में, ये भी अब डिस्टर्ब होंगे। क्योंकि क्यों? क्योंकि बैक ऑफिस टास्क जो है ना वह एआई आजकल कर दे रहे हैं। आउटसोर्सिंग यानी बाहर के कंट्री है ना, काम यहाँ पे भेजते हैं, क्योंकि यहाँ पे लेबर सस्ता मिलते हैं, तो अब वहीं पे वो क्या करते हैं, रोबोट से काम करवा रहे हैं। तो यह भी एक कंसर्न का बात है। दूसरी बात, इन्वेस्टमेंट और रेगुलेशन वह रिक्वायर्ड है अकॉर्डिंग टू this this report, क्योंकि अभी हम लोग डिजिटल economy में आ रहे हैं, है ना। इसके अलावा भी उन्होंने बोला कि कुछ आप सपोर्ट दीजिए micro small medium size enterprises को, कुछ टूल प्रोवाइड कीजिए क्योंकि वो अपने काम को डिजिटाइज डिजिटाइज करे, एआई वगैरह ले आए, है ना। और दूसरी बात कि मैन्युफैक्चरिंग को क्लस्टर बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग अप्रोच ले आइए, तभी ये सारे एम्प्लॉयमेंट सभी को रोजगार मिलेगा, सभी लोग काम करेंगे और economy आगे बढ़ेगी। क्लियर। तो ये सारे रिपोर्ट बताए गए हैं जो ILO रिलीज किया है। या पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy पे डाल दूंगा, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। या अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.